Hello children, welcome back to all. आज मैं कक्षा सात Sanskritvani से पाठ नंबर ग्यारह देवतात्मा हिमालय पढ़ाने जा रही हूँ। तो आइए देखते हैं इसका अर्थ। देवता की, देवताओं की आत्मा हिमालय, यानी कि हिमालय क्या है? देवताओं की आत्मा है, आत्मा है। चैप्टर शुरू करते हैं। भारतवर्षस्य उत्तरस्यां दिशि पर्वतराजः हिमालय विराजते। भारत के उत्तर दिशा में पर्वतराज हिमालय सुशोभित है। पर्वतेषु महत्तमा उच्चतमो अयम अतएव नगाधिराजः कथ्यते। पर्वतों में बहुत ऊंचा है, इसीलिए पर्वत का राजा कहा जाता है। हिमालयो नाम अस्य सार्थकः यतो हि अस्य शिखराणि सर्वदा हिमाच्छादितानि तिष्ठन्ति। इसका नाम हिमालय सार्थक है क्योंकि इसकी चोटियां हमेशा बर्फ से ढकी रहती हैं। अयं भारत मातुः भाले रत्न खचितं मुकुटम इव प्रतिभाति। यह भारत माता के माथे पर रत्न जड़ित आएगा, यहाँ पे गणित लिखा गया है, रत्न जड़ित मुकुट की तरह चमक रहा है। अयं भारतवर्षस्य गौरवम अस्ति न अत्र संशय। यह भारत का गौरव है, इसमें कोई संदेह नहीं है। भारतवर्षस्य विकासे समृद्ध्यौ अप्रतिम योगदानम अस्ति। भारत के विकास और समृद्धि में इसका अतुलनीय योगदान है। अस्मात् अजस्त्र नीराः बहुनद्याः प्रभवन्ति यासां कृषि उद्योग संस्कृत्यादीनां विकासे प्रमुख भूमिका अस्ति। इसमें निरंतर बहती हुई नदियां बहुत प्रभावित होती हैं, जिसका कृषि उद्योग और संस्कृति के विकास में मुख्य भूमिका है। तासां तेषु नगराणि विकसन्ति तत्रैव सभ्यता प्रस्फुटिता भवति। उनका इन नगरों में विकास होता है, वहीं पर इनकी सभ्यता विकसित होती है। को न जानाति पतित पावनी गंगाम यमुनाम विपाशा वितस्ता चंद्रभागाम अमरावती नदी सरितः। पापियों को तारने वाली पवित्र गंगा को, यमुना को, व्यास को, झेलम, चंद्रभाग, रावी आदि नदियों को कौन नहीं जानता।
हिमालय अस्माकं प्रहरी अस्ति। हिमालय इसका रक्षक है। शत्रवः इमं लंघित्वा आक्रमितुं न एव शक्नुवन्ति। शत्रु इसे लांघ कर आक्रमण नहीं कर सकते। उत्तर दिशः शैत्यलहरी अस्मान् प्रकम्पितुं वेगेन प्रचलति, परंतु हिमालय तस्याः पन्थानं रुणद्धि। उत्तर दिशा में, उत्तर दिशा की शीतलहर हमको कंपाने के लिए तेजी से चलती है, परंतु हिमालय इसके रास्ते को रोक देता है। तस्मिन् सति वयं सुखेन स्वपिमः। इसी से हम सब आराम से सोते हैं। हिमालय अस्माकं आकर्षण केंद्रो अस्ति। हिमालय हमारा आकर्षण केंद्र है। पर्वतारोहा प्रतिवर्षं न केवलं भारतात् अपितु विदेशेभ्यः अत्र आयान्ति। पर्वतारोहणस्य आनन्दम् अनुभवन्ति च। पर्वत पर चढ़ने वाले हर वर्ष न केवल भारत से बल्कि विदेशों से यहाँ आते हैं और पर्वत पर चढ़ने का आनंद अनुभव करते हैं। पर्यटकाः तीर्थयात्रिणश्च अस्य प्राकृतिक मनोरमान्यलाली तीर्थस्थानानि च द्रष्टुम् आगच्छन्ति। पर्यटक और तीर्थयात्री इसकी प्राकृतिक सुंदरता की लाली और तीर्थ स्थानों को देखने के लिए आते हैं। इल द्वदे नौका विहारम शालीमार उद्यान भ्रमणं च कुर्वन्ति। हिमालय अद्भुत प्राकृतिक सुषमा संपन्नो संपन्ना चलो अस्ति। पृथ्वी पर दोनों नौका विहार और शालीमार बाग का भ्रमण करते हैं। हिमालय का प्राकृतिक सौंदर्य अद्भुत व अत्यधिक सुंदर व संपन्न धन से युक्त है। हिमालयस्य वन संपदः प्रचुराः पुष्कलाश्च सन्ति। हिमालय की वन संपदा बहुत अधिक और प्रचुर मात्रा में है। अस्मिन् वने विशालाः देवदारवः, उत्तुंगाः, भद्रदारवः, जलसंचयन प्रवीणाः, सिंदूराः, सालाः इत्याद्याः वृक्षाः दृश्यन्ति। इस वन में बहुत बड़े देवदार, ऊंचे ऊंचे चीड़ के पेड़, जल से सींचे हुए सिंदूरा, साला इत्यादि पेड़ दिखाई देते हैं।
गहने कानने सिंहः व्याघ्रः भल्लूकः वृतः वृकः गजः मृगः अन्य जन्तवश्च स आनंदम निवसन्ति। यहाँ पे वृतः आ गया है, यहाँ पे वृकः कर लेना, ठीक है। घने जंगल में शेर, बाघ, भालू, भेड़, हाथी, हिरण और अन्य जंतु आनंद के साथ रहते हैं। वृक्षाः खगाना खगाना आश्रयः सन्ति। पेड़ पक्षियों के आश्रय हैं। नाना वनस्पतयोऽपि अत्र सन्ति। अनेक प्रकार की वनस्पतियां भी यहाँ पर हैं। अयं रत्नौषध खानिरेवास्ति। यहाँ रत्न औषधियों से भरी हुई अनेक खाने हैं। पुरा हिमालय ऋषीणां साधनास्थली आसीत्। पहले हिमालय ऋषियों का साधना स्थल था। अस्य गह्वरेषु योगिनः ऋषयः मुनयश्च तपश्चर्यां कुर्वन्ति स्म। इसकी गुफाओं में योगी, ऋषि और मुनि तपस्या करते थे। ग्रीष्मकाले आतप व्याकुलाः जनाः तापस्यान्ते अत्र आगच्छन्ति। गर्मी के समय में धूप से व्याकुल लोग तपस्या के लिए यहाँ पर आते हैं। अत्र कश्मीरे नगरे हिमालयस्य सर्वोत्तम दर्शनीय स्थलम् अस्ति। यहाँ कश्मीर में श्रीनगर हिमालय का सबसे अच्छा दर्शन स्थल है। यदि पृथिव्यां कुत्रापि स्वर्गो अस्ति अत्रैव इति उक्तं कश्मीर विषये। यदि पृथ्वी पर कहीं भी स्वर्ग है तो यहाँ है, ऐसा कश्मीर के विषय में कहा जाता है। वयम हिमालयम रक्षेम, हम सभी को हिमालय की रक्षा करनी चाहिए। बच्चे, अगर अगी, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले कर लें, ताकि आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे, और बेल आइकन का बटन दबाना ना ना भूलें। तो चलिए आइए करते हैं इसका एक्सरसाइज। फर्स्ट एक्सरसाइज है एक पदेन उत्तरत। कै नगपति अस्ति? हिमालय। गंगा कुतः निस्सरति? हिमालयात्। कासां कृषि विकासे प्रमुख भूमिका अस्ति। किसकी, किन की कृषि विकास में मुख्य भूमिका है? नदीनाम, नदियों की। ऋषय योगिनश्च कुत्र तपः अकुर्वन्। ऋषि और योगी कहाँ पर, ऋषि और योगियों ने कहाँ पर तप किया? हिमालय गह्वरेषु, हिमालय की गुफाओं में।
एक वाक्येन उत्तरत, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। हिमालय कुत्र स्थितो अस्ति? हिमालय कहाँ पर स्थित है? उत्तरस्याम दिशि। मैंने सिर्फ कुत्र का आंसर दिया है, उत्तरस्याम दिशि आप पूरा लिख सकते हैं। हिमालय उत्तर दिश, उत्तरस्याम दिशि स्थितो अस्ति। किम हिमालय नाम सार्थको अस्ति? क्या हिमालय का नाम सार्थक है? आम, यतो हि अस्य शिखराणि सर्वदा हिमाच्छादितानि तिष्ठन्ति। हाँ, क्योंकि मैंने लिखा नहीं है आम, आप लिख सकते हैं आम, फिर कॉमा दे के लिखिए यतो ही अस्य, क्योंकि इसकी चोटियां हमेशा बर्फ से ढकी रहती हैं। हिमालय से गहने वने के निवसन्ति। हिमालय के घने जंगल में कौन रहते हैं? सिंहः, व्याघ्रः, भल्लूकः, वृकः, गजः, मृगः आदि जन्तवः निवसन्ति। अस्माभिः हिमालयं प्रति किं कर्तव्यम्? हमारा हिमालय के प्रति क्या कर्तव्य होना चाहिए? तो आंसर है वयम हिमालयं रक्षेम। हम सभी को हिमालय की रक्षा करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधोलिखित शब्दान संस्कृते लिखत। <clears throat> नीचे लिखे शब्दों को संस्कृत में लिखिए। हमेशा, सर्वदा, चोटियां, शिखराणी, देखने के लिए द्रष्टुम, किनारे तटानी, बड़ा महत या फिर विशालम, आप कोई भी एक लिख सकते हैं। प्राचीन काल में पुरा, या फिर लिख सकते हैं प्राचीन काले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंजूषा पद चित्वा रिक्त स्थान पूर्तिम कुरुत। मैंने इसका आंसर दे दिया है साथ साथ। हिमालय अस्माकं प्रहरी अस्ति। हिमालय हमारा रक्षक है। हिमालय से शिखराणि हिमाच्छादितानि। हिमालय की चोटियां बर्फ से ढकी हुई हैं। वयम हिमालयं रक्षेम। सतत सलिला नद्यः हिमालयात् प्रभवन्ति। निरंतर जल से जल से नदियां हिमालय से उत्पन्न होती हैं। शत्रवः हिमालयस्य पारं गन्तुं न समर्थाः सन्ति। शत्रु हिमालय को पार करने में समर्थ नहीं है। पुरा योगिनः हिमालये तपः कुर्वन्ति स्म। पहले योगी हिमालय पर तप करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित क्रियाणां वाक्य प्रयोगेन अर्थं स्पष्टं कुरुत। यथा गच्छति, ये आपका एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो हमने सेंटेंस बनाया रामः वनम गच्छति।
आगच्छन्ति, तो आगच्छन्ति से बनाएंगे छात्राः विद्यालयात् गृहम् आगच्छन्ति, छात्र विद्यालय से घर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है याति। याति का अर्थ होता है जाता है या जाती है। सा विद्यालयम याति, वह विद्यालय जाती है। आयाति, सा पुस्तकालयात् पुस्तकानि आयाति, वह पुस्तकालय से पुस्तकें लाती है। भवति होता है, कृषकः प्रसन्नः भवति, किसान खुश होता है। प्रभवति उत्पन्न होती है, गंगा हिमालयात् प्रभवति, गंगा हिमालय से उत्पन्न होती है। भाति, वर्षाकाले घनेषु तड़ित भाति, भाति मतलब होता है चमकता है। वर्षा काल में बारिश के समय में बादलों में बिजली चमकती है। प्रतिभाति के समान लगता है। स राजकुमारवत प्रतिभाति, वह राजकुमार की तरह सजता है या चमकता है या फिर लगता है। कसति पहुंचता है, छात्रा विद्यालयम कसति, छात्रा विद्यालय पहुंचती है। विकसति खिलता है, तड़ागे कमलम विकसति, सरोवर में कमल खिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधोलिखित पदेषु के धातवः सन्ति, नीचे लिखे पदों में धातु कौन सी है? तो पद देखते हैं और धातु देखते हैं। पद है हमारा विराजते, तो धातु कौन सी हो गई? वी जमा राज। <clears throat> नेक्स्ट है तिष्ठन्ति स्था धातु, कथ्यते कथ धातु, अस्ति अस धातु, कुर्वन्ति क्री धातु। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो ये चैप्टर आपका ख़त्म हुआ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। और अगर आप फुल मार्क्स लेते हैं तो मुझे वो भी बताइए। Thank you children, take care, bye bye.